सो हे गाइस कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to my channel AG anime manga. तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ book of Esper यानी कि डीमन एम्परर का एक और बिल्कुल नया एपिसोड जो कि होने वाला है एपिसोड नंबर 320। इसलिए पहले ही वीडियो को लाइक शेयर comment सब कुछ कर डालिए, शुक्रिया। एंड शुरू करते हैं हमारा आज का ये वाला एपिसोड। लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने भी इसके पिछले दो एपिसोड्स नहीं देखे हैं वो जाकर के पहले उन दोनों एपिसोड्स को देख लीजिए। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने देखा, सर लैंग जूफेंग से अपनी इस डील में ड्राफ्टिंग फ्लावर सिटी की बुद्धि जेड रूट को मांगते हैं, लेकिन क्योंकि जूफेंग के पास वो रूट नहीं होती है तो सर लैंग उस बुद्धि रूट को ड्राफ्टिंग फ्लावर सिटी से धोखा देकर के लूट कर लाने के लिए कहते हैं। तो अब आगे तो अब इस एपिसोड के स्टार्टिंग में जूफेंग अपने किलिंग इंटेंट को रिलीज करते हुए सरलैंग से कहता है कि सरलैंग जैसा तुम कह रहे हो वैसा करने की वजह से हमारे ल्यू क्लैन का नाम पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा और हमारे बाकी के बचे सहयोगी भी ये देख करके हमसे दूर हो जाएंगे, जिसकी वजह से हम लोग बिल्कुल पूरी तरीके से हेल्पलेस हो जाएंगे और असहज रूप से आप सभी लोगों के हाथों से घेरे जाएंगे। तो सरलैंग आप कभी भी ऐसे आधे अधूरे काम नहीं करते। तो जूफेंग की बात सुन सरलैंग हंसते हुए कहते हैं कि ऐसा सब करने का मेरा बिल्कुल भी कोई इरादा नहीं है, मुझे तो बस वो बुद्धि रूट चाहिए और बस यही मेरी एक इकलौती कंडीशन है। और अब बस देखना ये है कि आप मेरी इस शर्त को पूरा करते भी हैं या नहीं। इतना कहकर के सरलैंग भी अपनी सीट पर से उठ जाते हैं और जूफेंग के करीब जाकर के उससे आगे कहते हैं कि तुम्हारे लोग अब हमारे हाथ में हैं, तो तुम किसी भी समय इस एक्सचेंज को करने के लिए हमारे यहाँ पे आ सकते हो। और वैसे भी ये चीज आपके लिए आपके लोगों को इंपीरियल फैमिली के हाथों से बाहर निकालने से कहीं गुना ज्यादा आसान है। इतना कहने के बाद फिर सरलैंग आगे जूफेंग से कहते हैं कि तो फिर ठीक है, अब मुझे जो तुमसे कहना था वो मैंने तुमसे कह दिया है, बाकी अब इस सब के बारे में ध्यान से सोचने के लिए अपना पूरा समय लें। मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ और मेरे जाने के बाद जब अगर आपके पास बुद्धि रूट आ जाए तो आप मुझे यहाँ पे ढूंढने के लिए आइएगा। इतना कह करके सरलैंग वहाँ से चले जाते हैं, जबकि पीछे खड़ा जूफेंग गुस्से में उन्हें सिर्फ घूरता ही रह जाता है। और फिर जूफेंग भी अपनी आईज ऑफ the void की पावर्स का यूज करते हुए वहाँ से टेलीपोर्ट करके बड़ी तेजी से गू सेंगटोन के पास आ जाता है, जिसे देख गू सेंगटोन कहता है कि डैड आखिरकार आप वापस आ ही गए। इतना कहने के बाद गू सेंगटोन आगे जूफेंग से कहता है कि डैड आपने तो कहा था कि आप अपने साथ अपने उन ल्यू क्लैन के लोगों को भी लेकर के आओगे, तो फिर आप आखिर यहाँ पे अकेले क्यों आए हैं? तो जूफेंग गुस्से में कहता है कि क्योंकि गॉड डैम it, उस कमीने ओल्ड फॉक्स ने अपनी बड़ी बड़ी डिमांडें रख दी हैं। इतना कहने के बाद जूफेंग गू सेंगटोन से पूछता है यंग सेंग जी तुमने तो पहले यंग मिस और बाकी सभी लोगों को देखा है, तो क्या तुम्हें उनकी स्मेल अभी भी याद है? और क्या तुम उस स्मेल को याद करके उस जगह को बता सकते हो कि वो लोग कहाँ पे हैं?
है।
तो सूफेंग की बात सुन के गू सेंगटोन भी उन लोगों की स्मेल को सूंघने लगता है। मगर कुछ देर यूं ही सर्च करने के बाद गू सेंगटोन जूफेंग से कहता है कि डैड एक हजार माइल्स के अंदर मुझे उनकी खुशबू कहीं भी नहीं मिल रही है। तो ये सुन जूफेंग कहता है कि वो बूढ़ा फॉक्स सचमुच निश्चित रूप से काफी ज्यादा सतर्क हो गया है। उसने सोचा कि मैं सभी हॉस्टेजेस को यहाँ से चुरा लूंगा, इसलिए उसने उन लोगों को यहाँ से जरूर कहीं दूर छुपा दिया है, क्योंकि उसने मुझे उन लोगों को कभी भी आसानी से वापस लौटाने का इरादा नहीं किया था। इतना कहकर के जू फेंग अपनी आंखें बंद करके कुछ देर के लिए सोचने लगता है और फिर कुछ देर यही सब सोचने के बाद वो कहता है कि अब मेरे पास ड्राफ्टिंग फ्लावर सिटी जाने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है, मुझे अब ड्राफ्टिंग फ्लावर सिटी जाना ही होगा और उसके लिए उस आइटम को लाना होगा। इतना कहने के बाद फिर जू फेंग अपने जबरदस्त किलिंग इंटेंट को रिलीज करता है और कहता है कि मगर लेकिन मैं अब इस चीज को इतनी जल्दी नहीं भूलने वाला। तो अब जूफेंग के इतना कहने के बाद यहाँ पे हमारा सीन चेंज होता है और हमें रात का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पे कि जूफेंग ड्राफ्टिंग फ्लावर एडिफिस के बाहर आ जाता है और उसके साथ में गू सेंगटोन भी आया होता है, जो कि उससे कहता है कि डैड ये तो सिर्फ एक एट्थ ग्रेड का इंग्रेडिएंट है, जैसे ही हम उसे इधर उधर खोदेंगे वैसे ही उसे ढूंढने के लिए हम लोग इजीली अपना रास्ता बना लेंगे। तो आखिर हमें रात के छुपने का इंतजार क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि इंतजार करने जैसी चीज मेरी ग्लोरी और इमेज के लिए सच में बहुत ज्यादा बेकार है। तो जूफेंग कहता है कि अगर ये इतना ही ज्यादा आसान होता ना बेटे, तो रीजन स्टेट ने ये सब पहले ही कब का कर लिया होता। ड्राफ्टिंग फ्लावर एडिफिस की वुमेन्स इतनी भी ज्यादा इजी नहीं है, वो सच में काफी ज्यादा टफ है। जब तक वो किसी चीज को खुद से तुम्हें नहीं देना चाहती हैं, तब तक फिर चाहे लाखों वर्ष ही क्यों ना बीत जाएं, वो कभी भी तुम्हें कुछ भी नहीं देंगी। और इसके अलावा मैं उनके साथ अपना रिश्ता भी खराब नहीं करना चाहता। तो फिर गूसेंगटोन पूछता है कि आखिर फिर आप ऐसा कैसे करोगे और आप ये कैसे सपोज कर सकते हैं कि आप उन्हें बिना किसी तरीके से फोर्स किए उन लोगों से उनके कीमती ट्रेजर का पता पूछ लोगे और वो लोग आसानी से बता भी देंगे कि आखिर उन लोगों ने अपने खजाने को कहाँ रखा है। तो गूसेंगटोन की बात सुन जूफेंग हंसते हुए कहता है कि अज्ञानी बालक, क्या तुम अपने पिता की नई चालों को भूल गए? इतना कहकर के जूफेंग अपनी डार्क ऑरा को रिलीज करते हुए ऊपर आसमान में उड़ जाता है और गूसेंगटोन से कहता है कि तो फिर ठीक है, मैं तुम्हें एक बार फिर से उन मेमोरीज को याद दिलाने की कोशिश करता हूँ। इतना कहने के बाद फिर जूफेंग ऊपर आसमान में उस एट्थ ग्रेड के स्पिरिचुअल बीस्ट फैंटम बटरफ्लाई के विंग्स को खोलता है और खोलने के बाद उन विंग्सों में से अपने इल्यूजनरी मिस्ट को पूरे ड्राफ्टिंग फ्लावर एडिफिस के ऊपर फैलाने लगता है और जैसे ही वो मिस्ट पूरे ड्राफ्टिंग फ्लावर एडिफिस सिटी में फैलने लगती है तो हम लोगों को दिखाया जाता है कि सबसे पहले वहाँ की एक डिसाइपल जूफेंग के कंट्रोल में आ जाती है और कंट्रोल में आने के बाद वहाँ की ग्रैंड मास्टर के गेट को बजाने लगती है कि ये देख ग्रैंड माँ भी नोटिस कर लेती हैं और गेट को बजा रही उस लड़की से कहती हैं कि जियाओ यू आखिर क्या हुआ, मगर लेकिन जब उनके पूछने पर उनको जियाओ यू का कोई भी जवाब नहीं मिलता तो वो जल्दी से उठ करके सब चीज की पुष्टि करने के लिए आगे बढ़ने लगती हैं। और फिर जैसे ही वो अपने रूम के उस गेट को खोलती हैं तो उनके सामने चारों ओर जूफेंग की मिस्ट फैली हुई होती है। और फिर जैसे ही वो मिस्ट उनके सोने की वजह से उनके अंदर जाती है तो अचानक से उनके मन में एक जोरों का झटका लगता है और फिर वो भी जूफेंग की उस स्पेशल टेक्निक के कंट्रोल में आ जाती हैं और बिना कुछ भी जाने जूफेंग की सारी बातें मानते हुए अपने पैलेस से बाहर निकल आती हैं। और फिर वो अपने हॉल के सभी मास्टर्स को देखती हैं और उनसे पूछती हैं कि आखिर ये सब क्या चल रहा है, आखिर वो बच्चा कहाँ भाग गया। तो सामने से आ रही मास्टर किनकाई और बाकी के डिसाइपल्स अपनी मास्टर को बताती हैं कि ग्रैंड मदर किसी ने हमारी बुद्धि रूट को चोरी कर लिया। तो ये सुन ग्रैंड मदर काफी ज्यादा हैरान हो जाती हैं और चिल्लाते हुए कहती हैं कि ये बिल्कुल इम्पॉसिबल है, हमारे अलावा कोई नहीं जानता है कि बुद्धि जेड रूट को कहाँ छुपाया गया है, तो आखिर कोई उसे चोरी कैसे कर सकता है। तो मास्टर किनकाई कहती हैं कि ग्रैंड मदर ये बिल्कुल सच है, एक पर्सन जिसने की ब्लैक रोब पहनी हुई थी उसने हम लोगों की आंखों के सामने बुद्धि रूट को अपने हाथों में लिए हुए था और मैंने अपने सभी डिसाइपल्स को उसको उसका पीछा करने के लिए भेज दिया है। तो गाइस जूफेंग अपनी इल्यूजन मिस्ट का यूज करते हुए सभी लोगों को यही दिखा रहा था कि उसके हाथ में बुद्धि रूट्स हैं। तो मास्टर किनकाई की बात सुन ग्रैंड मदर कहती हैं कि पहले तो तुम शांत हो जाओ और मुझे ये बताओ कि क्या तुमने वो क्लियरली देखा था, क्या तुमने क्लियर देखा था कि जो चीज उसके हाथ में थी वो बुद्धि रूट थी या वो कोई किसी नकली चीज के जरिए हमें धोखा देने और फिर उसे चुरा ले जाने की कोशिश करने की एक चाल थी। मास्टर किनकाई कहते हैं कि नहीं मास्टर, वो बिल्कुल रियल थी, मैंने उसे खुद अपनी आंखों से देखा और इसके अलावा मैंने हाइडिंग प्लेस को भी देखा जो कि पहले से ही खुली हुई थी। तो ये सुन ग्रैंड मदर काफी हैरान हो जाती है और उनसे कहती हैं कि तो फिर आखिर तुम किस बात का इंतजार कर रही हो, चलो जल्दी से यहाँ से चलते हैं और इस चीज का पता करते हैं। तो अब इधर ग्रैंड मदर के इतना कहते ही यहाँ पे हमारा सीन चेंज होता है और इसी के साथ इस एपिसोड का ये वाला पार्ट भी यहाँ पे खत्म होता है। अब इसके आगे की स्टोरी आप लोगों को इसके नेक्स्ट पार्ट में देखने को मिलेगी। फिलहाल वीडियो पसंद आई हो तो यार एक लाइक कर देना, साथ ही comment करके ये जरूर बताना कि आपको हमारा ये वाला वीडियो का एक्सप्लेनेशन कैसा लगा और ऐसी ही अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। शुक्रिया एंड मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।